है वो है जेबीटी और जो भर्ती है टीजीटी की उसका। और ये भी हमारे जो व्यूअर हैं वो कमेंट बॉक्स में भी कहिए आप या फिर व्हाट्सएप के ज़रिए भी बहुत सवाल पूछते रहते हैं और पूछना जायज़ भी है। देखिए, कैबिनेट ने जो एलिमेंट्री एजुकेशन में टीचर भर्ती का फैसला लिया था, वो फैसला लिया था 18 मई 2023 को। अब देखिए, जून, जुलाई, अगस्त शुरू हो गया, लगभग तीन महीने होने वाले हैं और ये भर्तियों की रिक्विजिशन अभी लोक सेवा आयोग में नहीं गई है। स्कूल लेक्चरर न्यू की रिक्विजिशन चली गई, लेकिन टीजीटी, सीएनबी और जेबीटी की नहीं गई। अब अगर ये ये इसीलिए भी इंपॉर्टेंट है पूरा मैटर, क्योंकि जब ये रिक्विजिशन जानी है तो इसके बाद लोक सेवा आयोग को अपने यहाँ भर्ती करने में उसमें वक्त भी लगेगा। दूसरी बात इसमें एक ये है कि जब ये रिक्विजिशन जाएगी तो इसमें कैटेगरीज बहुत हैं और इसमें एलिमेंट्री एजुकेशन को ये भी कैलकुलेट करना पड़ेगा कि डायरेक्ट भर्ती के साथ जो बैच वाइज भर्तियां उन्होंने शुरू करनी है उसमें पोस्टें कैसे डाइवर्ट होंगी। टीजीटी आर्ट्स के 1070 हैं, नॉन मेडिकल के सात सौ छिहत्तर हैं, मेडिकल के 430 हैं, चार सौ चौरानवे सीएनबी में शास्त्री के हैं और 2521 जेबीटी की बीच में पोस्टें हैं। अब जब इतने सारे हैं तो आप देखिए कि जब इसको बैच वाइज करने लगेंगे वो भी कैलकुलेशन होगी। आज जब हमने इस बारे में पता किया तो एक नई चीज़ ये पता चली कि इस मामले में फाइल जो थी वो वापस आ गई है और सेक्रेटरी का इंतज़ार किया जा रहा है। उसके बाद एलिमेंट्री एजुकेशन को भी जानी है नहीं, लेकिन सेक्रेटरी से डायरेक्ट एडी से पब्लिक सर्विस कमीशन को भी जा सकती है, जैसे कि स्कूल लेक्चरर न्यू की पहले चली गई है। हम लगातार इस फाइल के ऊपर इसका जो फीडबैक है वो ले रहे हैं। जैसे ही इसमें नया डिसीजन होगा, आगे कोई मूवमेंट होगी, आपको अवगत करवाएंगे। पूरे प्रदेश में बहुत सारे लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं, जो बच्चे पढ़े लिखे हैं और जो तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, जिन्होंने नेट पास करके रखा हुआ है, सेट पास करके रखा हुआ है या टेट पास करके रखा हुआ है, वो भी। और इसी वजह से ये इम्पॉर्टेंट है और हम इस मामले की जानकारी आपको ज़रूर इसी तरह से उपलब्ध करवाएंगे। लेकिन नई भर्तियों का मामला है, क्योंकि देरी इसलिए हुई कि कॉन्ट्रैक्ट के जो रूल्स में चेंज करने को लेकर बीच में एक मामला चल पड़ा था, फिर उस उसको लास्ट मिनट पे राज्य सरकार ने होल्ड किया और जब होल्ड किया तो उसके बाद अब जाके ये डिसीजन हुआ है कि इस मामले में किस तरह से आगे बढ़ना है। तो ये नई नौकरियों का मामला डेफिनेटली सॉर्ट आउट करेंगे और जो सरकार जैसे ही सेक्रेटरी एजुकेशन आएंगे उसके बाद इसमें क्या होता है वो अपडेट आपके साथ।
तो बिजली बोर्ड के कर्मचारी भी 10 अगस्त को राज्य भर में प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि बड़े स्तर पर बिजली बोर्ड के कर्मचारियों ने ओल्ड पेंशन बहाली की मांग उठाई है। बोर्ड के प्रोजेक्टों को उनसे न छीना जाए, ये दूसरी बड़ी डिमांड बिजली बोर्ड कर्मचारियों की है। तीसरी बड़ी डिमांड यहाँ पर बिजली बोर्ड में नियमित एमडी लगाया जाए और जिस प्रकार से रिटायर्ड आईएएस अधिकारियों को सेवा विस्तार दिया जाता है, इन तमाम मुद्दों को लेकर विरोध कर रहा है। संचार व उत्पादन विंग को भी अलग करने की खिलाफत बोर्ड के कर्मचारी कर रहे हैं और बिजली के मीटर, स्मार्ट मीटर जिस प्रकार से समूचे प्रदेश में लगाए जा रहे हैं, उसके खिलाफ भी बिजली बोर्ड के कर्मचारी यहाँ पर उतर आए हैं।
इसके बाद है NTT और वोकेशनल टीचर का। NTT और वोकेशनल टीचर की अपडेट ऐसी है कि आज समग्र शिक्षा के जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं राजेश शर्मा, उनके साथ हिमाचल शिक्षक महासंघ की एक बैठक हुई। इस बैठक में दो प्रमुख मामले जो थे उन पर सहमति बनी है, ऐसा दावा दोनों पक्षों की तरफ से किया जा रहा है, क्योंकि जो टीचर एसोसिएशंस होती हैं इनके साथ होने वाली बैठकें फैसला नहीं होती, डिसीजन नहीं होती, अंतिम डिसीजन, क्योंकि डिसीजन तो गवर्नमेंट लेवल पे होगा। लेकिन जो सहमति है वो बन गई है। इन्होंने कहा कि वोकेशनल टीचर जो हैं इनके जो पॉलिसी है नियमितीकरण या स्थायी पॉलिसी को लेकर हरियाणा का मॉडल स्थगित किया जाए और इस पर काम किया जाए। उस पर जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम इस दिशा में बढ़ रहे हैं। NTT भर्ती को शीघ्र शुरू किया जाए और NTT जिनके पास मान्यता प्राप्त संस्थानों से दो वर्षीय डिप्लोमा है उनको भर्ती में प्रेफरेंस दी जाए। और एनसीईआरटी, एससीईआरटी द्वारा सिलेबस तैयार करने की प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है। NTT की दो वर्षीय डिप्लोमा वर्ष 2024 से सभी डाइट में
आउटसोर्स के पक्ष में कल प्रदेश भर में धरना प्रदर्शन बुलाया गया है। सिट्टू के बैनर तले ये हो हल्ला होगा प्रदेश भर के डीसी ऑफिस के बाहर कल शाम तीन बजकर तीस मिनट पर धरना प्रदर्शन आयोजित किया जाएगा और इसमें बड़े स्तर पर डिमांड रखी गई है कि हिमाचल प्रदेश में सभी आउटसोर्स कर्मचारियों को न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार रुपये दिया जाएगा। बड़ी डिमांड पहले ये बीस हजार की रखी गई थी, अब छब्बीस हजार रुपये की डिमांड रखी गई है कि राज्य के सभी आउटसोर्स कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार किया जाए। लेबर कोड को यहाँ पर सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार लागू करे और आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए स्थायी पॉलिसी लाई जाए, ठेकेदारी प्रथा को बंद किया जाए। ये बड़े स्तर पर डिमांड का चार्ट लेते हुए राज्य में आउटसोर्स कर्मचारियों के पक्ष में कल सिट्टू समूचे प्रदेश में धरना प्रदर्शन कर।
जो अभी सॉर्ट आउट नहीं हुआ है वो है JOA IT SPU मंडी का। ये भी कभी कमेंट के जरिए कभी व्हाट्सएप के जरिए अपनी बात पहुंचाते रहते हैं। अब देखिए इनका जो मामला है 25 पोस्ट के लिए एग्जाम हुआ था JOA IT का, और ये जो एग्जाम है ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के जरिए हुआ था एक प्राइवेट एजेंसी के जरिए, NSEIT हो सकता है ये सेमी गवर्नमेंट एजेंसी हो, मुझे इसका पता नहीं है, लेकिन एग्जाम हुआ 20 अक्टूबर 2022 को, 7,645 कैंडिडेट इसमें बैठे, इन्होंने चौबीस लाख बासठ हजार फीस भी भरी हुई थी। रिजल्ट अभी इनका निकला नहीं है, रिजल्ट को होल्ड कर दिया गया, रिजल्ट जो है वो अबेयंस में डाल दिया गया क्योंकि राज्य सरकार की ओर से जीएडी की चिट्ठी आई 12 दिसंबर 2022 को नई सरकार बनते ही कि जो नई नियुक्तियां हैं उनको होल्ड कर दिया जाए, तो इसमें ये भी होल्ड हो गई।